आज हम लोग दसम श्रेणी के गणित प्रकाश जो किताब है, उससे दो अध्याय साधारण ब्याज के कुछ सवाल को हम लोग हल करेंगे। लेकिन उसके पहले हम लोग को इससे संबंधित जो गणितीय शब्द को हम लोग पहले जानेंगे, जैसे मूलधन, समय, ब्याज ब्याज दर, ये सब के बारे में हम लोग जानेंगे। सबसे पहले जो है मूलधन। ये मूलधन जो होता है, जिसको हम लोग अंग्रेजी का अक्षर पी से चिन्हित करते हैं साधारणतः। तो ये मूलधन जो है, कोई व्यक्ति किसी से अगर ऋण लेता है, बैंक से ऋण ले, किसी व्यक्ति से ऋण ले, या किसी को कर्जा दे रहा हो जो रुपया, वो साधारणतः मूलधन कहलाता है। वार्षिक ब्याज दर, जिसे स्मॉल are से चिन्हित किया जाता है, जिसका मतलब हुआ रेट ऑफ इंटरेस्ट। इसका मतलब हुआ अगर वार्षिक ब्याज दर पाँच परसेंट है, इसका मतलब हुआ अगर कोई व्यक्ति सौ रुपया बैंक से ऋण लेता है तो उसको वार्षिक मतलब हुआ एक वर्ष में उसको पाँच रुपया उसको अधिक चुकाएगा। इसको फिर से समझा रहे हैं, जो अगर वार्षिक ब्याज दर, वार्षिक मतलब एक साल का में अगर वार्षिक ब्याज दर फाइव परसेंट है तो मतलब अगर कोई व्यक्ति सौ रुपया कहीं से अगर ऋण लेता है तो उसको एक वर्ष के अंत में उसको पाँच रुपया अधिक देना पड़ेगा। ये सौ रुपया तो देना ही पड़ेगा और ये पाँच रुपया अधिक देना पड़ेगा। तो ये पाँच रुपया जो अधिक दे रहा है ना, तो यही पाँच जो है रुपया जो है वो ब्याज कहलाता है, जिसे इंटरेस्ट आई से डिनोट किया जाता है। और वर्ष के अंत में अगर आप ये सौ रुपया जो आप कहीं से ऋण लिए थे और ये पाँच रुपया कुल मिला के एक सौ पाँच रुपया हो गया, ये मिश्र धन कहलाता है। तो देखिए ये मिश्र धन जो है जो आप ऋण लिए थे, जो सौ रुपया ऋण लिए थे उसे मूलधन कहेंगे, और जो पाँच रुपया जो आपका ब्याज बना था तो मिश्रधन हो गया मूलधन जोड़ ब्याज। जैसे मूलधन हो गया आपका एक सौ रुपया और ब्याज हो गया पाँच रुपया। तो हमेशा एक बात याद रखिएगा, मिश्रधन जो है वो मूलधन से हमेशा ज़्यादा होगा, क्योंकि मिश्रधन में मूलधन के साथ साथ ब्याज उसमें रहता है। अब आइए समय, समय जिसको टी से चिन्हित किया जाता है, तो ये जो समय जो होता है इसको हमको हमेशा वर्ष में परिवर्तित कर लेना पड़ेगा। अगर महीना में दिया रहेगा तो उसको वर्ष में परिवर्तित करना, क्यों? क्योंकि देखिए जब भी ब्याज दर जो होता है वो हमें वार्षिक में दिया रहता है। अगर मान लीजिए समय अगर एक दिन है तो आपको इसको वर्ष में परिवर्तित करना पड़ेगा, तो एक बटा तीन सौ पैंसठ वर्ष। अगर मान लीजिए एक महीना है तो उसको हमको एक बटा बारह वर्ष। तो हमें जो समय दिया रहेगा उसको हमको वर्ष में परिवर्तित कर लेना है। अब आइए ये जो ब्याज जो है जिसे आई से चिन्हित किया जाता है, इंटरेस्ट होता है जिसका मतलब, तो इस, इसमें एक संबंध हुआ। क्या संबंध हुआ? मूलधन गुना वार्षिक ब्याज दर गुना समय बटा एक सौ। तो इसको अगर हम चिन्हित करेंगे तो मूलधन को पी मतलब प्रिंसिपल से चिन्हित किया जाता है, वार्षिक ब्याज दर को छोटा हाथ का आर से, और समय जो है छोटा हाथ का टी से चिन्हित किया जाता है बटा एक सौ। तो हमारा सूत्र हो गया I equal P R T, मतलब ब्याज बराबर P R T by hundred. और मिश्रधन बराबर हम लोग लिख सकते हैं मूलधन जोड़ ब्याज। तो मूलधन को हम P से चिन्हित करते हैं और इसको I से चिन्हित करते हैं। तो P plus P R T by hundred. देखिए, बोर्ड के एग्ज़ाम में आप लोग के इस तरह का सवाल रहता है जिसे आपको चिन्हित करना पड़ता है। तो इसके पहले कुछ तथ्यों को हम लोग जान लेते हैं। यहाँ पे देखिए कुल चार राशि है, जैसे हुआ आई मतलब ब्याज, पी मतलब हो गया मूलधन, आर मतलब मतलब वार्षिक ब्याज दर और टी मतलब हो गया समय। तो यहाँ किसी दो को अगर स्थिर रखेंगे मतलब अपरिवर्तित रखेंगे तो अन्य दो में संबंध होगा। वो अन्य दो में सरल संबंध होगा या व्युत्क्रम संबंध होगा, जिसे हम विलोम संबंध भी कहते हैं। तो वो आपको बताना है। अब देखिए इसको हम आपको इस तरह से समझाते हैं। इस हंड्रेड को अगर हम इधर लेके आते हैं और आई को इधर ले जाते हैं तो P R T by I equal hundred. अब अगर इसमें किसी दो को अपरिवर्तित अगर स्थिर रखता है तो अन्य दोनों के साथ जो संबंध अगर पूछा जाएगा तो आप इस तरह से बताइएगा। अगर मान लीजिए जो दो राशि जिसके बारे में पूछा जा रहा है उसमें क्या संबंध है, अगर वो अंश में ही है, वो सब अगर अंश में ही है तो उसमें विलोमानुपाती संबंध होगा, और एक अंश में और एक हर में अगर है तो उसका संबंध समानुपाती होगा। जैसे अगर मान लीजिए यहाँ पे अगर P और R में अगर आपका संबंध पूछता है, P और R में संबंध पूछता है, जहाँ I एवं T जो है वो स्थिर है, स्थिर माने अपरिवर्तित है। तो देखिए पी आर, तो देखिए ये जब आपको ये देख लेना है आई और टी, इसको इसको आपको क्या कर देना है, इसके बारे में दिमाग नहीं लगाना है। अब सीधे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे पूछा किसके बारे में है, यहाँ पूछा है पी और आर में क्या संबंध है। तो पी और आर देखिए ये गुणनफल के रूप में है, मतलब अंश में ही है, तो ये आपका विलोमानुपाती संबंध होगा। और अगर भाग के रूप में रहेगा तो वो सरल समानुपाती के रूप में रहेगा। जैसे अब अगर यहीं पे अगर मान लीजिए आर और आई में अगर संबंध पूछे तो आपको यहाँ पे बचा क्या, पी और टी को स्थिर करना पड़ेगा। तो आर और आई, देखिए आर और आई में देखिए भाग का संबंध है, मतलब एक अंश में है तो एक हर में है, तो इसके बीच जो संबंध होगा वो हमारा हो जाएगा सरल समानुपाती संबंध हो जाएगा। अब देखिए एक नंबर जो सवाल है, मूलधन और वार्षिक प्रतिशत सरल ब्याज दर अपरिवर्तित रहने से समय और कुल ब्याज में सरल व्युत्क्रम संबंध है। ये आपको बताना है सरल संबंध है ना व्युत्क्रम संबंध है। उसी के आधार पर आप ये कह सकते हैं, अगर मान लीजिए सरल संबंध रहता है तो यहाँ देखिए समय बढ़ने से कुल ब्याज बढ़ेगा, ये बढ़ने जो है ये बढ़ेगा। वही अगर व्युत्क्रम संबंध अगर मान लीजिए रहेगा तो ये जो समय बढ़ने से कुल ब्याज घटेगा, इस तरह का संबंध होता है। तो यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं जो ये जिसका आंसर कौन सा होगा। अब देखिए यहाँ क्या क्या स्थिर है, तो यहाँ देखिए मूलधन और वार्षिक प्रतिशत ब्याज दर, मतलब मूलधन मतलब क्या हुआ ये पी और वार्षिक ब्याज दर मतलब हुआ ये आर. तो ये समय और कुल ब्याज मतलब टी और आई में संबंध मांग रहा है। तो देखिए ये हमारा भाग की स्थिति में है, या आप इस तरह से भी देख सकते हैं, एक आपका अंश में है और एक राशि हमारा हर में है। तो ऐसे अगर संबंध होंगे तो ये जो संबंध होते हैं वो सरल संबंध होता है, मतलब भाग का संबंध रहेगा तो वो सरल संबंध होगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसका आंसर सरल हो जाएगा, सरल संबंध है। तो इसका मतलब हो गया समय बढ़ने से कुल ब्याज यहाँ हो जाएगा बढ़ेगा एवं समय घटने से कुल ब्याज घटेगा। अब देखिए ये सवाल, समय और वार्षिक प्रतिशत सरल ब्याज दर अपरिवर्तित रहने से मूलधन और ब्याज में सरल या विलोम संबंध है वो आपको बताना है। तो देखिए अब देखिए यहाँ का है समय, तो ये हो गया समय और वार्षिक प्रतिशत सरल ब्याज दर मतलब ये आर, ये दोनों स्थिर है। तो हमारा यहाँ मूलधन और ब्याज में संबंध बताना। तो यहाँ पे भी देखिए ये जो है मूलधन और ब्याज में जो है भाग का संबंध है, या आप इसी तरह से भी देख सकते हैं जो दोनों राशि एक अंश में है एक हर में है, तो ये तब ये सरल संबंध हो जाएगा। तो ये हमारा हो जाएगा सरल संबंध हो जाएगा।
और अंतिम सवाल देखिए, वार्षिक ब्याज दर में कुल ब्याज अपरिवर्तित रहने पर, मतलब यहाँ पे जो है आपका ये आर और ये आई, ये दोनों हमारा स्थिर है। तो यहाँ कह रहा है मूलधन और समय में क्या संबंध होगा, सरल संबंध होगा ना व्युत्क्रम संबंध होगा। तो यहाँ पे देखिए हमारा मूलधन और ये समय जो है उसमें गुणनफल का संबंध है। तो गुणनफल का संबंध होने पर वो जो संबंध होंगे वो व्युत्क्रम संबंध होंगे। और आप ऐसे भी देखिए दोनों राशि अंश में ही है, अगर दोनों राशि अंश में हो या दोनों राशि हर में हो तो वो हमारा व्युत्क्रम संबंध होता है। तो ये यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, व्युत्क्रम संबंध। तो ये जो है ये बोर्ड के एग्जाम में पूछे जाते हैं। आपको यहाँ पे sadharanbyaj का एक बेसिक जो नॉलेज है उसको मैंने दिया, और आगे आने वाले जो वीडियो होगा उसमें जो है सवाल को हम लोग हल करेंगे।